रख हौसला वो मंजर भी आएगा, खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, खुशियों का चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ आए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने परिवार pvrstudy में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो छात्रों, आज की क्लास बहुत ही अच्छी होने वाली है, अलग होने वाली है और कुछ खास होने वाली है। इसकी वजह क्या है आपको पता है? वजह कुछ और नहीं, बहुत कुछ है, क्योंकि आज बड़ा इंटरेस्टेड टॉपिक है। पूरक कोण यानी कंप्लीमेंट्री एंगल, इसके बारे में हमें पढ़ने का मौका मिलेगा। समझ रहे हो ना? तो सबसे पहले हम इनके बारे में चर्चा करेंगे, इनके बारे में चर्चा बाद में करेंगे। और एक्सरसाइज का ये क्वेश्चन जो ऊपर दिख रहा है ना, इसको तो हल करेंगे 8.3 का पहला, लेकिन पहले थोड़ा नाम लेना तो सीख लेना। कहते हैं बेटा बोला पापा पापा फफीम खा, दादा बोले बच्चा पहले नाम लेना सीख ले, फिर खाना बाद में। चलो देखो ऐसे, तो कंप्लीमेंट्री एंगल या पूरक कोण क्या होता है? ऐसे दो कोण जिनका योगफल, ऐसे दो एंगल जिनका योगफल 90 के बराबर होता है, वो एक दूसरे के कंप्लीमेंट्री या पूरक कोण कहलाते हैं। जैसे अगर हम कहें कि <clears throat> 60 अंश का पूरक कोण क्या है, तो 60 अंश में हम कितना जोड़ दें 60 में कि 90 हो जाए, तो 60 में 30 जोड़ेंगे तो 90 हो जाएगा, यानी जो 60 का पूरक कोण होगा वो 30 होगा। ठीक है, 30 का पूरक कितना होगा? 60 होगा। ठीक है, इसी तरह से एक और देखिए, जैसे कहें कि 50 डिग्री, इसका पूरक कोण क्या है भैया बताओ? 50 का पूरक कोण क्या है? तो 50 का पूरक कोण वो होगा जितना जोड़ने पर 90 आ जाए। तो ये छोटा सा है, आपको पता है कि 40 जोड़ने पे आएगा, तो यानी 50 का पूरक कोण 40 है। सभी समझ रहे हो ना? इसी तरह से एक और बताओ मुझे, 45, 45, इसका पूरक कोण कितना होगा? 45 का कंप्लीमेंट्री एंगल क्या होगा? सभी समझ गए ना? बहुत आसान है, सिंपल सा है भाई। पूरक कोण का मतलब ये होता बाबू, दो ऐसे कोण जिनका योग 90 के बराबर हो जाए, वो क्या होते हैं? एक दूसरे के पूरक होते हैं, कंप्लीमेंट्री होते हैं, बस इतना सा है, बाकी कुछ नहीं। ठीक है, डन। कोई किसी का सवाल तो बताओ, नहीं ना? हम बात करते हैं मुख्य रूप से अपने टॉपिक पे, ज्यादा इसमें डिटेल नहीं करेंगे। पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात। तो भाई पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात कैसे होते हैं, थोड़ा इनके बारे में अध्ययन करना है, लेकिन उसके पहले उसके पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जानने हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या जानने हैं, जरा समझना इधर साथियों। वैसे यहाँ पर आपके सिलेबस में ज़्यादा है नहीं, इसलिए मैं ज़्यादा कुछ नहीं बताने वाला हूँ, तो जितना है मैं उतना ही बताऊंगा, आप इसे नोट कर लीजिए। एक प्रकार का यह सूत्र है, ठीक है। आपको पता है कि छह मुख्य त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं, होते हैं ना? साइन कॉस, हाँ, टेन और सेक कॉट कॉसेक। तो ये आपके सामने कुछ मैं लिख रहा हूँ, ये है फार्मूला, इनका भी यूज़ लगेगा आगे चल के, इसलिए लिखवा रहा हूँ, समझ लीजिए, थोड़ा सा समझना है। देखिए प्रिय साथियों, इसमें आप समझ लीजिए जो मैं बता रहा हूँ, साइन का उल्टा कॉसेक होता है, आप हरदम सीखते आए हो, यही बताया हूँ शुरू से। टेन का उल्टा कॉट होता है, सेक का उल्टा कॉसेक होता है, लेकिन ये कॉसेक बड़ा बेवफा होता है, ये बहुत ही बेवफा होता है, एकदम निकम्मा टाइप का होता है। पता है क्या होता है? कौन? कॉस, सॉरी मैंने कॉसेक को शायद इतना कुछ बुरा भरा बोला, लेकिन कॉस होता है। ऐसा मैंने क्यों कहा? ऐसा इसलिए कहा कि ये सब तो अपने अपने अपोजिट में बदल जाते हैं, ठीक है, इनमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कॉस के साथ प्रॉब्लम है। कॉस के साथ प्रॉब्लम है, किसके साथ है भाई? हम्म कॉस के साथ ही प्रॉब्लम है। <clears throat> देखो समझना, साइन किसमें बदल जाता है आपको पता है? हम्म थोड़ा मुझे लगता है लिखना पड़ेगा, नहीं आप कंफ्यूज हो जाओगे, तो मैं लिख देता हूँ, साइड में रुको। देखिए मैंने लिख दिया है, मैं यही बताना चाहता था, ध्यान से देखिए साथियों। मुख्य त्रिकोणमितीय अनुपात तीन होते हैं, जिनके नाम है साइन, कॉस और टेन। इनके जो अपोजिट होते हैं यानी विपरीत, ठीक है, इन तीनों त्रिकोणमितीय अनुपात के जो विपरीत होते हैं, अपोजिट होते हैं, वो साइन का कॉसेक होता है, कॉस का सेक और टेन का कॉट, ये अपोजिट होता है। लेकिन जब इनका चेंज होता है, बोले तो इंटरचेंज बोलते हैं, क्या बोलते हैं भाई इंग्लिश में, जैसे हम पूरक कोणों का त्रिकोणमितीय अनुपात निकालेंगे या संपूरक का निकालेंगे, तो वहाँ पर जो चेंजिंग होती है उसमें इसका थोड़ा अपोजिट हो जाता है, उल्टा हो जाता है, गड़बड़ हो जाता है, मतलब ये इससे मैच नहीं खाता है। कैसे? मैंने अभी कहा था कि कॉस जो है वो बेवफा होता है। काहे लिए कहा था? क्योंकि देखिए जो और सब हैं, अगर कॉस को छोड़ दें तो और जो सब हैं वो अपने सीधा सीधा जो अपोजिट है उसी में ये चेंज भी होते हैं, ठीक है। जैसे टेन है कॉट में ही चेंज होता है, और ये टेन का उल्टा कॉट होता भी है, कॉट जो है वो टेन में ही चेंज होता है, ठीक है, इसमें कोई बदलाव नहीं होता है। लेकिन साइन जो है ना कॉस को भी पलट देता है, कॉस साइन को भी, दोनों में गड़बड़ हो जाता है। यानी साइन का उल्टा तो कॉसेक होता है, लेकिन जब ये चेंजिंग होता है तो साइन कॉसेक में नहीं चेंज होता, कॉस में होता है, याद रखना। कॉस साइन में नहीं होता है, सॉरी कॉस जो है ये अपने उल्टे सेक में नहीं होता है, ये साइन में चेंज होता है। ये दोनों आपस में अपना समझौता कर लिए, ये समझने वाली बात है। आप कहोगे इस चेंज वेंज का क्या मतलब है? इस चेंज का मतलब है, ध्यान से समझना, इस चेंज का ये मतलब है कि जब कहीं साइन 90 माइनस अगर थीटा रहेगा या ए रहेगा जो भी है, तो भैया हो अगर कोण 90 का है या 270 का है, वैसे 270, 180, 360 का आप में है, सिलेबस में है नहीं यहाँ पर, लेकिन मैं थोड़ा बता दे रहा हूँ, सुन लीजिए।
अगर साइन नब्बे माइनस थीटा है, थीटा का मतलब ये जो ए है इसकी जगह पे कुछ भी हो सकता है, ये कोण है, ठीक है। ए की जगह पे 45 भी हो सकता है, 60 भी हो सकता है, 80 भी हो सकता है, कुछ भी इस पे हो सकता है। तो बराबर ये हो जाएगा कॉस ए, मतलब वो कोण का मान जो भी रहेगा, ठीक है, ए रहेगा, थीटा रहेगा, 45, 60, 90 जो भी रहेगा, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। इसी को बोलते हैं चेंजिंग, यानी जो साइन था वो चेंज होके कॉस में बदल गया, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, जो कॉस 90 माइनस ये है, ये चेंज होके साइन ए हो जाएगा। इसी को मैं बोल रहा था कि चेंज होता है, ठीक है। कॉस किसमें चेंज हो गया, साइन में। अभी आगे जब ये क्वेश्चन करोगे ना जो ऊपर लिखा है, तो अभी सब क्लियर हो जाएगा ये चेंज वेंज का क्या मतलब है। इसे पहले इसलिए लिख लो बस। तो टेन वाला क्या हो जाएगा बाबू, ये कॉट हो जाएगा ए, यानी टेन नब्बे माइनस ए जो है वो कॉट में बदल जाएगा। इसी तरह से ये आपस में अपना अदली बदली कर लेते हैं, किसमें कौन बदलता है ये मैंने लिख दिया, यहाँ देख लो। ये जो मैंने बदला ना, साइन कॉस में गया, कॉस साइन में गया, टेन कॉट में गया, ये कौन किसमें बदलेगा ये मैंने लिख दिया है, ठीक है। ये एक प्रकार से आपका क्या है, इंट्रोडक्शन था। अब हम क्वेश्चन पे चलेंगे बिना रुके फटाफट, ठीक है, डन। चलो अब क्वेश्चन पे चलें, इतना हो गया। तो साथ ही मेरे ध्यान देना यहाँ पर, आप लोग बहुत ही गौर से देख रहे हो ना, अगर कुछ भी डाउट है तो बता देना। और एक काम और, वीडियो को आप थोड़ा सा बैक करके ना, अगर नहीं लिख पाए हैं तो इन बातों को लिख भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन वाली तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। हल्का सा वीडियो को बैक करिए और लिख लीजिए। चलिए अब क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए साथियों, क्वेश्चन जो इस तरह का होता है बहुत आसान होता है, सिर्फ आपको समझना है बस। ये अपोजिट वाले पर ही सब आधारित है। जैसे देखिए पहला प्रश्न है, साइन 18 डिग्री और नीचे दिया है कॉस 72 डिग्री। याद रहे ये हमेशा जो कोण होंगे आपस में जिनका एक दूसरे में बदलाव होता है वही रहते हैं। ऐसा नहीं कि साइन के नीचे टेन दे दिया जाएगा, नहीं। अगर इस तरह के क्वेश्चन में साइन के नीचे टेन दे दिया जाएगा या कॉस के ऊपर कॉसेक दे दिया जाएगा तो गड़बड़ाया जाएगा। देखो कैसे समझते हैं साथियों, इसमें हम एक चीज ये समझेंगे, ये 18 और 72 है ना, अगर 90 में से 18 घटाओगे ना बाबू तो ये 72 आएगा, बोलो है ना सही। और अगर हम 90 में से 72 घटाएँगे तो 18 आएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पर दो ऑप्शन है, इसको हल करने का दो तरीका है, मैं बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। पहला तरीका, ठीक है, पहला तरीका, हम साइन जो 18 है ना, इस 18 की जगह पे, भाई 18 की जगह पे बाबू 90 माइनस बहत्तर लिख सकते हैं कि नहीं?
नब्बे माइनस बहत्तर लिख सकता हूँ ना अठारह की जगह पे, ये होता है ना? तो हम क्या करेंगे, इस पे नब्बे माइनस अठारह कर देंगे। आप कहोगे काहे कर रहे हो, बता रहा हूँ। नीचे कॉस सेवेंटी टू ऐसे लिख देंगे, इसमें कोई बदलाव नहीं होगा, समझना। अभी अभी आपने पढ़ा, अभी अभी कि साइन नब्बे माइनस ए ए की जगह पे मैंने बताया कुछ भी हो सकता है, यहाँ पर ए की जगह पे अठारह है है ना? अभी आपने देखा था, तो साइन नब्बे माइनस ए क्या हो गया था भाई, बोलो क्या हो गया था चचा, बताओ ना। प्रीति कुमारी, पंकज, अभिनव, प्रांजल मिश्रा, राघवेंद्र, स्नेहा तिवारी, मानवेंद्र, ठीक है, वेरी गुड। देखो समझो, बताता हूँ, समझो। अब क्या होगा, ये बदल के कॉस में चला जाएगा, तो ये कॉस ए, ए की जगह पर अठारह, गड़बड़ होगा ना, गड़बड़ हो गया मुझे लग रहा है। क्यों गड़बड़ क्या हो गया, समझना एक मिनट के लिए, एक मिनट के लिए समझना, बता रहा हूँ, समझना। साथियों यहाँ पर हम लोगों ने थोड़ा सा मिस्टेक किया है, बताएँ कौन सा मिस्टेक है, थोड़ा देखना, बता रहा हूँ। अभी मैंने आपको क्या बताया कि अठारह की जगह पे हम इसको लिख सकते हैं ना, अभी अभी बताया ना, तो हमने लेकिन इसको लिखा कहाँ, हमने तो इसमें थोड़ा मिस्टेक कर दिया ना, ये यहाँ पर अठारह नहीं बल्कि बहत्तर रहेगा। अब यही तो बताया ना भाई, अब इसको थोड़ी लिख सकते हैं, ये तो बहत्तर की जगह पे लिख सकते हैं ना, तो ये हो जाएगा। तो बाबू यहाँ पर वन एट एट्टी नहीं, यहाँ पर सेवेंटी टू आएगा, क्या आएगा, सेवेंटी टू, ठीक है, और नीचे कॉस सेवेंटी टू था, ये वैसे का वैसे रहेगा। अब दोनों एकदम समान बराबर है, बराबर वन अपान वन, फाइनल में वन आ जाएगा। ये हो गया आंसर। समझ में आया, एक ही लाइन का था ना, क्यों कैसे हुआ ऐसा, आप नीचे ब्रैकेट में लिख सकते हो ऐसे भी चाहे, चूंकि साइन नब्बे minus theta equal cos theta, ये सूत्र होता है। मैंने बताया कि थीटा लिखो चाहे ए लिखो, कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है, लिख लीजिए, नहीं समझ में आया तो बताइए। ये आपका पहला तरीका था। देखिए क्लास को पूरा एंड तक देखना है, ऐसा नहीं कि बीच में छोटा मोटा देख के भाग जाओ तो ऐसे मजा नहीं आएगी, फिर तो कहोगे कि गलत हो रहा है, सब गड़बड़ हो रहा है, हाँ यही कहोगे फिर, है ना। लेकिन जब पूरा क्लास देखोगे तब पता चलेगा कि हाँ अच्छा हो रहा है। आगे चलें, इसका दूसरा तरीका थोड़ा सा देख लीजिए, कोई ज्यादा अंतर नहीं है, कोई भी कर सकता है, आसान है, बहुत ही इजी है। देखो भाई दूसरा तरीका क्या है बाबू, यहाँ से समझो, दूसरा वाला सेकंड वाला क्वेश्चन मैं हटाई देता हूं। देखो हम इसमें कुछ नहीं करेंगे, जैसे है ये साइन वन एट एटीन ऐसे रहने देंगे, और ये कॉस सेवेंटी टू ना भाई सेवेंटी टू की जगह पे हम लिख सकते हैं नब्बे माइनस अठारह, लिख सकते हैं ना, तो हम इसकी जगह पे कर देंगे कॉस ये नब्बे माइनस अठारह। समझते चलना एकदम प्यार से, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये साइन वन एट एटीन ऐसे उतर जाएगा और कॉस नब्बे माइनस ए, मैंने बताया कि कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर साइन थीटा होता है, तो ये हो जाएगा साइन वन एट एटीन। अब ये दोनों बराबर है, कट जाएगा, वन आएगा। भाई चाहे ये तरीका लगाओ चाहे ये, दोनों का एक ही मतलब है।
समझ में आया ना? यहाँ पर नीचे चाहे तो लिख लेना सूत्र, हाँ सूत्र चाहे तो लिख देना, चूंकि ये कॉस नब्बे minus theta equal sine theta, ठीक है, लिख लीजिए, कोई भी डाउट है तो बताइए। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो गया, इसमें किसी को कोई परेशानी नहीं ना? आगे बढ़ा जाए फिर। चलिए सेकंड पार्ट देखिए। सेकंड में कह रहा बाबू ध्यान से देखो, स्क्रीन पे आ चुका है। कह रहा है कि tan twenty six upon cot six four fourteen, बहुत आसान है ये भी। इसमें क्या करेंगे पहले मुझे ये बताओ, किसमें तोड़ेंगे आप लोग, मुझे बस सिर्फ इतना बता दो, बाकी कुछ मत बताओ। हाँ भाई देखो क्वेश्चन बहुत आसान है, टेन ट्वेंटी सिक्स है ना और कॉट सिक्सटी फोर है। इसमें एक समानता ये होगी कि आप चाहे तो नब्बे में से छब्बीस घटा दो तो चौंसठ आ जाएगा, या फिर नब्बे में से चौंसठ घटा दोगे तो छब्बीस आ जाएगा। ये ऐसा होता है क्योंकि बहुत आसान होता है ये, ठीक है। तो क्वेश्चन है टेन ट्वेंटी सिक्स और ये कॉट सिक्सटी फोर, ठीक है, डन, यही है। तो बाबू देखो समझो, यहाँ पर हम इसे लिख सकता हूँ टेन नब्बे माइनस सिक्सटी फोर और नीचे लिख सकता हूँ इसे कॉट सिक्सटी फोर। टेन नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है कॉट थीटा, थीटा की जगह पर सिक्सटी फोर है और नीचे का सिक्सटी फोर ऐसे रहेगा। ये कट पिट जाएगा एक एक, फाइनल में वन आएगा, हाँ वन अपान वन, लास्ट में वन ही आएगा। समझ में आया? ये आपका दूसरा पार्ट हो गया। तीसरा पार्ट देखिए स्क्रीन पर आ चुका है, थर्ड पार्ट, इसको भी आप लोग कर लोगे। मुझे उम्मीद है कि सभी बच्चे कर लेंगे, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। देखो अगर आपने इंट्रोडक्शन पार्ट ध्यान से देखा है, बिल्कुल दिल लगा के देखा बाबू, तो कर लोगे। अगर इंट्रोडक्शन तुम नहीं समझ पाए कि साइन का के में बदलेगा, कौन के में बदलेगा, इनकी क्या कहानी है, तब ये बहुत मुश्किल होगा। समझिए ये क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कॉस फोर्टी एट माइनस, ये थोड़ा अलग है ना, साइन फोर्टी टू, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा अलग है तब भी। देखो बाबू यहाँ से समझो, ये क्वेश्चन नंबर तीसरा है, यहाँ पे हम हल लिखते हैं। हम कॉस फोर्टी एट को लिख सकता हूँ नब्बे माइनस फोर्टी टू, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं ना, और माइनस का साइन फोर्टी टू, भाई कॉस नब्बे माइनस थीटा इक्वल होता है साइन थीटा, ठीक है, कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर साइन थीटा होता है, और ये साइन थीटा या जो भी था इसको ऐसे लिख लिया, दोनों समान है, घट गया जीरो आ गया। बताओ कितना आसान है ना, इससे आसान भी प्रश्न बनता है का? नहीं बनता ना। चलिए इसका चौथा पार्ट देखिए, 8.3 में फर्स्ट क्वेश्चन में चार ही पार्ट थे बाबू, ठीक है, फोर ही पार्ट था।
चौथा पार्ट क्या कहता है, जरा ध्यान दीजिए, समझिए और समझने की कोशिश करिए। ये भी बिल्कुल इजी है, बहुत ही इजी है, एकदम सिंपल सा है, इसमें भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। दिख रहा है ना, कॉसेक 31 है और सेक 59 है, इनमें एक समानता होगी, मैंने बताया पूरक कोण है। हमेशा अगर क्वेश्चन में देखो 90 में से 31 घटाओगे तो 59 आ जाएगा, जो कि सेक के साथ में है। अगर 90 में से 59 घटाओगे तो 31 आ जाएगा, जो कि कॉसेक के साथ में है। ठीक है, तो समझो भैया, समझो क्या लिखा है, cosec 31 degree minus sec 59 degree. ठीक है, तो हम क्या करेंगे बाबू, हम इनको लिखेंगे कॉसेक 90 minus fifty nine minus sec 59। इसमें किसी को कोई तकलीफ नहीं ना। और कॉसेक बदल जाता है सेक में, तो कॉसेक 90 माइनस थीटा बराबर सेक थीटा होता है। तो बाबू थीटा की जगह पे 59 है और माइनस का सेक 59, फाइनल में जीरो आएगा। क्या आएगा, शून्य आएगा ना। बराबर करते जाओ, ऐसे एरो लगाते जाओ। इस तरह से आपके क्वेश्चन नंबर वन के सारे पार्ट कंप्लीट हो गए, इंट्रोडक्शन भी हो गया। अगर आपका कोई सवाल है तो बताइए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लेकिन उसके पहले ध्यान दीजिए, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखने के पहले अगर आपने अभी तक PVRstudy इलाहाबाद चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, PVRstudy 3.0 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लें। अगर आपने PVRstudy को फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया बाबू तो फॉलो कर लें, जिससे कि हमारी क्लास के बारे में सारी अपडेट आपको मिलती रहे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर भी ध्यान देना। अगला अगला क्वेश्चन है भाई, हम्म दिखाया नहीं क्या इन लोगों ने? नहीं। अच्छा, ये फार्मूला लिख लीजिए। पहले तो ये क्वेश्चन स्क्रीनशॉट ले लो जो हल हो गए हैं, फिर उसको दिखाता हूँ। चलो स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी। हो गया, डन, ठीक है। आ, ये सूत्र है आपके लिए, इसे भी देख लीजिए। इसमें एक एग्जाम्पल भी लगा है, जो मैं अभी पढ़ाया वही है सब, इसमें अलग कुछ नहीं है, लेकिन देख लीजिए फार्मूला देखने के लिए, ठीक है। ओके डन। उम्र थका नहीं सकती, ठोकरें गिर। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, आ, क्या कह रहा है भाई, पढ़िए। कह रहा है कि दिखाइए कि, इसमें दो पार्ट है, दिखाना है, दिखाने का मतलब प्रूव करना है आपको। Tan forty eight degree into tan twenty three degree into tan four zero forty two into tan four sixty seven equal one.
क्वेश्चन बोर्ड पर आ चुका है, अब ध्यान देना, समझना क्या कहता है भाई। इसको हमें दिखाना मतलब प्रूव करना वन के बराबर। देखो बच्चों, आप सबको पता है, हम आपको स्टार्टिंग में बताए हुए हैं जब आपको कॉन्सेप्ट सिखाए हैं कि ये टेन नब्बे minus theta equal cot theta, ये होता है, आप सभी जानते हो। थीटा का मान कुछ भी हो सकता है। तो देखो बाबू, इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ टेन नब्बे माइनस, आप देखो इसमें से अगर आप नब्बे से फोर्टी टू सब्ट्रैक्ट करोगे तो फोर्टी एट आएगा कि नहीं, करके देखो आएगा ना। इसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ। उसके बाद जो ट्वेंटी थ्री है बाबू, इसको लिख सकता हूँ मैं टेन नब्बे माइनस सिक्सटी सिक्सटी सेवन। क्यों मैं सही लिख रहा हूँ कि गलत भाई? हम्म, ऐसा हो सकता है ना। और ये फोर्टी टू जो है टेन का, इसको ऐसे लिख देंगे, इंटू टेन का जो सिक्सटी सेवन है इसको ऐसे लिख देंगे, बराबर का वन, इसको भी ऐसे लिखते चलो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो टेन नब्बे माइनस थीटा आप सबको पता है बच्चा, ये कॉट थीटा होता है, थीटा की जगह पे फोर्टी टू है, वैसे यहाँ भी हो जाएगा तो ये हो जाएगा कॉट सिक्सटी सेवन, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इंटू ये टेन फोर्टी टू ऐसे उतर जाएगा और इंटू टेन सिक्सटी सेवन ऐसे उतर जाएगा, बराबर का वन, ठीक है, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं। ये सूत्र मैं लिखा था, इसको मैं मिटा देता हूँ, इसका इसमें काम नहीं था, ठीक है। तो देखो भैया, ये भी फार्मूला जानते हो बाबू, इधर साइड देखो ये सूत्र होता है कि टेन थीटा को आप वन अपान कॉट थीटा लिख सकते हो, ये अपोजिट होते हैं ना, ये सूत्र होता है ना। तो इसी तरह से हम इसको लिख सकता हूँ, क्या ध्यान देना, वन अपान इसको क्या लिख सकते हैं भाई, टेन थीटा को वन अपान कॉट थीटा लिख सकते हैं, तो कॉट थीटा को वन अपान टेन थीटा लिख सकते हैं। यहाँ थीटा की जगह पर फोर्टी टू है तो ये हो जाएगा टेन फोर्टी टू, ठीक है, थोड़ा पतला दिख रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं। इंटू इसको भी हो जाएगा वन अपान ये टेन सिक्सटी सेवन इंटू ये टेन फोर्टी टू इंटू ये टेन सिक्सटी सेवन इक्वल वन। देखो बाबू, ये फोर्टी टू नीचे है, हर में है, ये अंश में है, कट गया, ये हर में है, ये अंश में है, यानी वन इक्वल वन। ये दिखाने को बोला था, यही प्रूव करना था। आप नीचे लिख दोगे प्रूव्ड, मतलब सिद्ध हुआ, ठीक है, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं। नेक्स्ट पार्ट दिखाता हूं, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से, अगले पार्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करिए, वीडियो को स्क्रीन पर टच करके लिखिए, रोक करके लिख लीजिए। अगर अभी तक आपने pvrstudy को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और फेसबुक पर भी फॉलो कर लें। चलिए नेक्स्ट स्टेप इसका देखिए, अगला पार्ट इसमें दो है।
देखिए ये भी पार्ट आपके सामने आ चुका है, अब ध्यान देना। इसमें क्या करने को कह रहा है भैया, कह रहा है इसको भी प्रूव करिए जीरो के बराबर है। बहुत सिंपल सा है, क्वेश्चन हटाइए मैं दिखाता हूँ। देखिए कॉस थर्टी एट ना, देखो बाबू इसको आप लिख सकते हो थर्टी एट की जगह पे नब्बे माइनस फिफ्टी टू। एक्चुअली ऐसा क्यों लिखा मैंने, आ, क्योंकि आपको पता है कि नब्बे में से जब फिफ्टी टू घटाते हैं, ये देखो तो थर्टी एट आता है, आता है ना, यानी थर्टी एट की जगह पे हम नब्बे माइनस फिफ्टी टू लिख सकते हैं। इसी तरह से इसमें कॉस ये नब्बे माइनस थर्टी एट, ठीक है, नो डाउट ये माइनस का साइन है, माइनस साइन अड़तीस इंटू ये साइन फिफ्टी टू इक्वल जीरो, कोई दिक्कत नहीं है। कॉस नब्बे माइनस थीटा, आपको पता है कि साइन थीटा होता है, थीटा का वैल्यू फिफ्टी टू है तो वैसे हो गया। कॉस नब्बे माइनस थीटा ये भी हो जाएगा साइन थीटा माइनस साइन का थर्टी एट इंटू साइन का फिफ्टी टू इक्वल जीरो। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं, ये फिफ्टी टू है, याद रखना, ठीक है। देखो बाबू ये पूरा पूरा और ये पूरा बराबर है, है ना बराबर। जैसे अगर मैं बोलूं कि पाँच में से पाँच घटाओगे तो क्या आएगा, आप कहोगे शून्य आएगा। तो उसी तरह से ये दोनों पद क्या है एक दूसरे के इक्वल हैं। हम कह सकते हैं यहाँ पर नीचे कि ये जीरो के बराबर है, लेकिन यहाँ बराबर नहीं, यहाँ एरो लगेगा, ठीक है, क्योंकि उधर साइड बराबर लगा एक जगह, इसलिए यहाँ एरो लगाना बराबर दो जगह नहीं लगता है। तो ये क्या हो गया, चाहे ये बराबर यहाँ लिख लो चाहे यहीं लिख दो, बराबर जीरो लिख दो, प्रूव्ड, यही तो करना था। प्रूव्ड क्या हो गया, सिद्ध हो गया, ठीक है। ये क्या करना था हमें, यही फाइंड करना था। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर दूसरा पूरा कंप्लीट हो गया। लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर अभी तक आपने क्लास को लाइक नहीं किया तो बाबू लाइक कर दीजिए pvrstudy क्लास को। हाँ, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, जल्दी करिए, नोट करिए फटाफट, वीडियो रोक करके स्क्रीनशॉट लीजिए। नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला देखिए क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, देखिए क्या कहता है, ध्यान से देखिए। कह रहा है कि यदि tan two A equal cot A minus eighteen, जहां टू ए एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे देखेंगे, सीबीएसई वाले उनके बुक में लिखा होगा if tan two A equal cot A minus eighteen where two A is an acute angle, find the value of A. ठीक है, इंग्लिश में क्या लिखा होगा बेटा सुन लिए ना, हिंदी में तो स्क्रीन पे लिखा ही है। कह रहा है if tan two A equal cot A minus eighteen where two A is an acute angle, acute angle means न्यून कोण, फाइंड द वैल्यू ऑफ ए। चलिए हम लोग फाइंड करते हैं, बहुत ही सिंपल सा है। आ, आप लोग लिख लेंगे गिवन, यहाँ पे लिख लो बेटा, आप लोग हाल में लिखो गिवन। गिवन है हमें tan two A equal cot A minus eighteen. देखिए ये गिवन है, हम सबको पता है कि टेन ए को हम लिख सकते हैं कॉट नब्बे माइनस ए, है ना? लिख सकते हैं। तो इसकी जगह पे मैं लिख सकता हूँ कॉट नब्बे माइनस ए ए की जगह पर इसमें टू ए है। याद रखना ये कोण की जगह पे है टू ए तो टू ए पूरा लिखा जाएगा। इक्वल ये cot A minus one eight eighteen, इसमें किसी को डाउट नहीं। देखो बेटा बहुत आसान है बाबू ये कॉट से कॉट कैंसिल, बराबर नहीं लगेगा। अब बचेगा नब्बे minus two A equal A minus one eight eighteen, इसमें कोई डाउट नहीं किसी को। तो ये टू ए यहाँ ध्यान रखना आ, कैसे करें भाई, माइनस का टू ए, इधर से ए इधर आएगा तो ये भी माइनस में हो जाएगा, बराबर ये माइनस का एटीन और माइनस का नाइन ज़ीरो नाइन्टी। अब देखो ये माइनस का थ्री ए इक्वल माइनस का एक सौ आठ, दोनों तरफ़ माइनस है इसलिए प्लस हो जाएगा, यानी ए इक्वल हो जाएगा एक सौ आठ बटा तीन, तीन त्रिका नौ, तीन छंग अठारह। आप कह सकते हो कि ए की वैल्यू कितना आ गई बाबू, थर्टी सिक्स डिग्री, यानी कितना आ गया छत्तीस। सबको समझ में आया? अभी ये पेन थोड़ी नई है इस वजह से हल्का पतली चल रही है। चलिए कोई दिक्कत नहीं ना, डन। इस तरह से आपका तीसरा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा अगर आप इसे यूट्यूब पे फ्री में देख पा रहे हैं तो, अन्यथा पूरा कंप्लीट कोर्स तो PVRstudy ऐप के अंदर मिलता है, है ना। आज ही इंस्टॉल करें, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दी गई होगी, PVRstudy ऐप। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, pvrstudy की स्पेलिंग आपको स्क्रीन पे दिख रही है, नीचे स्क्रीन पे चल रहा है ऐसे मैसेज ना, वहां से स्पेलिंग देख लो। अगला सवाल, क्वेश्चन ध्यान से रीड करिए, ऊपर लिखा हुआ है, कह रहा है कि यदि टेन ए बराबर कॉट बी है तो सिद्ध कीजिए कि ए प्लस बी इक्वल नब्बे डिग्री है। क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे देखेंगे, if tan A equal cot B prove that A plus B equal nine zero ninety. Okay चलिए बच्चों प्रूव करते हैं। देखो सिंपल सा है, टेन ए की जगह पर हाँ आप ऐसे लिख लेना गिवन, इंग्लिश वाले हिंदी वाले लिख लेंगे दिया है, ठीक है, हिंदी वाले लिख लेंगे दिया है, बस केवल हिंदी इंग्लिश में इतना अंतर है, बाकी लिखना यही है सबको, ठीक है। तो बेटा कॉट ए की जगह पे, सॉरी टेन ए की जगह पे मैं लिख सकता हूँ कॉट नब्बे माइनस ए, ठीक है। और इधर साइड में बी वाले में क्या करोगे, इसको कुछ नहीं करना है, ये कॉट बी, देखो कॉट से कॉट कट जाएगा, तो अब क्या होगा नब्बे माइनस ए इक्वल बी। यहां से अगर हम निकालना चाहें तो ये क्या बनेगा भाई, हाँ क्या बनेगा, सीधा सा बात है, अगर ये उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो हम ऐसे भी लिख सकता हूँ बी प्लस ए। हमें सिद्ध भी तो यही करना था ना, हम इसे सीधा भी तो कर सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। ये ए प्लस बी, यही तो सिद्ध करना था, लिखो प्रूव्ड।
Proved, P R O V E D proved, Hindi medium वाले लिखेंगे सिद्ध हुआ। कुछ लोग कंफ्यूजन में होंगे तो बेटा चाहे इसको ऐसे लिखो या इसको ऐसे लिखो, दोनों का मतलब एक है, कोई गलत नहीं काटेगा, ठीक है, समझ गए ना। ये था आपका फोर नंबर क्वेश्चन, लिख लीजिए जल्दी से। मैं बार बार बोल रहा हूँ, अगर आप यूट्यूब पे इस वीडियो को देख पा रहे हैं तो pvrstudy channel को सब्सक्राइब जरूर करें। हाँ, इस समय प्रेजेंट टाइम में सुबह आठ बजे यूट्यूब पे ये फ्री क्लासें चल रही हैं। जो बच्चे कमेंट कर रहे हैं मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, लेकिन क्लास आगे पढ़ानी है। मिस्टर रविशंकर देख रहा हूँ, हाँ, पूनम कुमारी, अनुपम, अनुराधा, रवि, सबके कमेंट आ रहे हैं, लेकिन थोड़ा वेट कर लीजिए, पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने जल्दी देखिए, क्वेश्चन देखिए नीचे स्क्रीन पर आ गया है, क्या कह रहा है ध्यान दीजिए, सुनिए। कह रहा है कि यदि sec four A equal cosec A minus twenty, जहां फोर ए एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं, don't worry. चलिए आप लोग लिखिए गिवन, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे गिवन, हिंदी वाला बच्चा लिखेगा दिया है, ठीक है, ये दिया है। देखो बेटा सेक जो है ये मैंने आपको कई बार बताया, कई बार पढ़ाया है कि सेक जो है वो कॉसेक का उल्टा है, है ना। तो सेक फोर ए की जगह पे मैं लिख सकता हूँ कॉसेक नब्बे माइनस फोर ए, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है ना। इधर साइड में ये दिया ऑलरेडी, इसमें हम कुछ नहीं करेंगे, ए माइनस ट्वेंटी ऐसे लिख लेंगे। कॉसेक से कॉसेक कैंसिल हो जाएगा, नब्बे minus four A equal A minus का ट्वेंटी। इसमें किसी को कोई प्रकार की आपत्ति है तो बताओ, नहीं ना, एकदम क्लियर है ना। जिनका वीडियो विजिबिलिटी थोड़ा कम है वो थोड़ा क्वालिटी बढ़ा लें, अच्छा दिखेगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा है। तो भाई ये नब्बे ऐसे रहेगा बाबू, इधर का माइनस ट्वेंटी इधर आएगा तो प्लस का ट्वेंटी हो जाएगा, ये ए माइनस का फोर ए तो ये प्लस का फोर ए, ठीक है, क्योंकि दूसरे साइड जाएगा तो चिन्ह बदल जाता है। तो ये सत्तर और ये जुड़ेगा तो एक सौ दस हो जाएगा, ये फाइव ए हो जाएगा, क्यों भाई, फोर ए और ये हो जाएगा फाइव ए ना। तो यहाँ से आपका एक सौ दस बटा पाँच बराबर ए, पाँच से काटोगे पाँच दूना दस, पाँच दूना दस, यानी ए का मान कितना आएगा ट्वेंटी टू डिग्री। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन छठा नंबर, आप लोग होमवर्क करोगे क्योंकि मैं सारा प्रश्न करवा रहा हूँ, इस चैप्टर का सिर्फ एक है, तुम्हें होमवर्क दे रहा हूँ बेटा। तो क्वेश्चन नंबर छः आप लोग होमवर्क करोगे, कोई डाउट होगा तो बताना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सातवां बहुत आसान है, इधर साइड में मैं हल कर दूंगा सातवां, बस देखते चलो, ठीक है। सेवन नंबर और इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन, चलो भाई दिखाओ, नीचे देखिए क्या कह रहा है।
पहले हिंदी में क्वेश्चन दिखा दिया हूँ, इंग्लिश में मैं पढ़ दूंगा, ठीक है, सुन लेना। इंग्लिश वाले बच्चे तेज होते हैं इसलिए वो समझ जाते हैं, हिंदी वाले गधा नहीं होते, वो भी तेज होते हैं, लेकिन थोड़ा हिंदी कठिन होती है इसलिए दिखा दे रहा हूँ। चलो, कह रहा है कि साइन 67 डिग्री प्लस कॉस 75 डिग्री को 0 और 45 के बीच के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त कीजिए। मतलब साइन जो 67 डिग्री है, कॉस 75 है, इसे 0 और 45 के त्रिकोणमितीय अनुपात के पदों में व्यक्त करना है, ठीक है। आप लिख लो गिवन, क्या लिखोगे भैया, लिख लो गिवन, गिवन लिखो, हिंदी वाला लिखेगा दिया है, दिया है, क्या दिया है, साइन 67 प्लस क्या दिया है भाई, प्लस कॉस 75, यही दिया है और कुछ तो नहीं दिया ना। तो क्या करोगे बच्चा, क्या करोगे बाबू, इसकी जगह पे मैं लिख सकता हूँ साइन नब्बे माइनस ट्वेंटी थ्री, बोलो लिख सकता हूँ कि नहीं भाई। नब्बे से जब तेईस घटाओगे तो सड़सठ आएगा ना, हम्म, नब्बे से बीस घटाओगे अगर तो सत्तर आएगा, सही बोल रहा हूँ ना, तीन और घटा लोगे सड़सठ आएगा, ठीक है। उसी तरह से कॉस सेवेंटी फाइव वाला जो है उसको भी हम कर सकते हैं, क्या इसको हम कर सकते हैं कॉस नब्बे माइनस वन फाइव फिफ्टीन। इस तरह से साथियों जब इसे हम घटा लेंगे बाबू तो ये क्या आ जाएगा, साइन नब्बे माइनस थीटा। आपको पता है कि साइन नब्बे माइनस थीटा क्या हो जाता है, कॉस थीटा। ये मैंने बताया है कि अगर कोण नब्बे या दो सौ सत्तर में है तो राशि चेंज हो जाती है, तो कॉस थीटा, थीटा का मान ट्वेंटी थ्री है, प्लस ये हो जाएगा साइन थीटा, थीटा का मान कितना है वन फाइव फिफ्टीन है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका आंसर। आंसर क्यों हो गया, क्योंकि ये कह रहा था कि इनको जीरो और पैंतालीस के बीच के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त कीजिए। तो भैया ये पंद्रह है, ये तेईस है, बताइए जीरो से पैंतालीस के बीच में दोनों आता है ना? हाँ, ऐसा तो नहीं कि कोई कोण पैंतालीस से ज़्यादा है, कोई कोण पैंतालीस से ज़्यादा तो नहीं है ना, जीरो और पैंतालीस के बीच हो गया। तो इस तरह से प्रिय साथियों आपका ये पूरा एक्सरसाइज खत्म हो गया। अगर इसमें किसी को कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताइए, ठीक है। अगर आप पूरा कंप्लीट कोर्स जल्दी से जल्दी पढ़ना चाहते हैं एक साथ, तो आप प्ले स्टोर से PVRstudy app download करिए, इकट्ठा मिल जाएगा, चाहे जब पढ़ो चाहे जितना पढ़ो, पाँच पाँच घंटे पढ़ाई करो आप। कोई डाउट है व्हाट्सएप पे पूछो, ठीक है। नीचे का व्हाट्सएप नंबर चल रहा है स्क्रीन पे, अगर आप देख रहे हो तो आपको क्लियर हो रहा होगा, है ना। चलते हैं, फिर मिलेंगे अगली एक्सरसाइज में बहुत जल्दी ही। इंतजार करिएगा, कहीं मत जाइएगा, मेहनत करिए, जितना पढ़ाया जा रहा है उतना रिवीजन करते रहिए। ये मत परेशान होइए कि सिलेबस नहीं पूरा, कोर्स नहीं पूरा, जितना पढ़िए तैयार करिए बस, ठीक है। टेंशन बिल्कुल भी नहीं रखना है। Thank you.